नमस्कार कारिक्रम जीवन शैली में आप सभी दर्शकों का बहुत पहुत स्वागत अविननन मैं हूँ आपके साथ विश्व गंदु पांदे दर्शकों जैसा कि आप सभी जानते हैं हम अपने इस कारिक्रम में जीवन शैली पर आधारित बहुत से विशों पर बातचीत करते हैं आज हम एक बहुत खास विशे को अपने इस कारिक्रम में शामिल कर रहे हैं और आज का हमारा विशा है धैनिक जीवन में योग की भूमी का और इस विशा पर बाच्रीत करने के लिए हमारे साथ योगाचारे श्री अनुप भड़ जी है अनुप जी बहुत लंबे समय से योग पर कारे कर रहे हैं और योगी क्लासिस के माध्यम से हर किसी को योग सिखा रहे हैं इसी के साथ हमारे कारिक्रम में हम से जोट रहे हैं योग साधक साधिका हमारे साथ में योग साधक हैं अंकीर जी और योग साधिका हैं रितु जी आप दोनों का ही और आप सभी का दोड़ दर्शों उतराखन के खास कारेक्रम में बहुत-बहुत स्वागत अभी नंदन अनुप जी जैसा कि हम जानते हैं कि आज ही व्यस्त जीवन चरिया में और जो व्यस्त जीवन शैली हो गई है लोगों की इसमें योग का बहुत जादा महत्व है और इसमेर विविन तरह से हम बहुत से कारेक्रमों के माध्यम से लोगों को जागरूब भी करते हैं कि वो योग करें तो सबसे पहले कारेक्रम की शुरुवात करेंगे कि योग की हमारी जीवन में क्या उप्योपिता है जी आपने का जीवन सहली है तो पहले हमें समझना जरूरी कि जीवन सहली है क्या जब हम जीवन को जीने की जो हमारी कला है जीवन को हम किस तरीके से जीते हैं और उसको लेकर हमारी कैसी एक्सपेक्टेशन रहती है कि हम चाहते हैं कि हमारा सरीर जो स्वस्त रहे योग की जो उपयोगिता है वो बहुत ज़ादा व्यापक है और इसलिए तो आज हर घर में योग हो रहा है. तो अनुप जी योग में कारिक्रम की शुरुवात, आप आज के किस तरह से करना चाहेंगे? तो यही योग है, जैसे हमारा सरीर और मन का मेल करवाता है, यह दोनों जब आपस में मिलते हैं, तो इससे होगा क्या है, हम एक तो मानसिक तोρ से सांत बने रहेंगे, और साती सारीख तोर से योग के मायदम से मिलता है, इसमें हम यह भी देखते हैं, जो योग में दिन चरिया है, वो कैसी होनी चाहिए किसी व्यक्ति की? जी योग में जो दिन्चरिया है देखिए जब आप योग करने जाओ तो योग करने से पहले हमें कुछ बातों का दियान रखना बहुत ज़रूरी है कि जब हम सुबह उठते हैं तो सुबह हम सबसे पहले उठे हैं हलका से गुनगुना पानी पी ले हैं उसके बाद अपने जो नित्य करम है नित्य करमों से निमिर्त होने के बाद हम इसनान करने के बाद जब हम योग करते हैं तो योग करने से हमारे श्रीर में एक तो लागपता आता है, हल्का पन आता है जिसके बाद आप देखोगे कि जो बी हम ब्यावसाई करते हैं, जब हम उसमें जाते हैं, तो हमें देखने को मिलता है कि धिन भर एक अलगी उर्जा हमारे अंदर बनी बनी वी रहती है, मन सांत रहता है और हम किसी भी कारिय को करते हैं तो उसमें एक सकारत्मक तरह रहती है जो हमें योग से ही मिलती है अन्या मुझे नहीं लगता कि कोई भी चीज इस तरह के कोई कारे कर सकती है और मानव शरीर में जब सकारात्मक ओर्जा का संचार होगा तो ही तो हमारी तभी तो हमारी जीवन शैली जो है दिंचरिया जो है वो अच्छी बनेगी बिल्कु सही बात है और आज का जो कारिक्रम हमने इसी लिए विशेर चुना है कि दैनिक जीवन में जो योग की भूमिका है तो अब कारिक्रम की शुरुवात और कारिक्रम में जो योगिक क्रियाएं हैं उनको आप शुरुवात करें जी तो आईए अब योगिक कारियों के सुरू करते हैं सबसे मैं ने योग साथ दिखा रितु जी से आगरे करूंगा वो अपने दोनों हातों को सामने कर लीजिए करेंगे कुछ सुक्षम बयायम दोनों हातों की मुठ्यां बनाएंगे स्वास लीजिए स्वास चूरते हो मुठ्यों को अंदर के और गुमाना स्टार्ट करेंगे 1, 2, 3, 4 ना अपोजिए साइट 1, 2, 3, 4 धीरस हातों को वापस अब धीरस अपने दोनों हातों को अपने कंदों के उपर रखें स्वास लीजिए स्वास चूरते हातों को नीचे को ले जाए 1, 2, 3, 4 धीरस इसी तरीके से अपोजिए साइट 1, 2, 3, 4, 5 धीरस हातों को वापस ले के आएंगे तो आप देखेंगे कि जब भी हम योग सुरू करते हैं तो योग सुरू करने में हमें सबसे पहला अपने जितने भी हमारे जुएंट से उनको थोड़ा सा मोमेंट देना बहुत जरूरी है जब उनमें उर्जा का संचार होने रखता है रक्त का संचार होने लगता है तो उसके बाद जब हम योग सुरू करने जाएंगे तो हम जो थोड़ा सा बहतर तरीके से कि हमारे किसी जॉइंट में जो किसी तरीके का क्रेम से ना आए बिल्कुल और इसी के साथ में जो हम हातों की exercise है इसको ये जो योगीक exercise है इसके द्वारा अपने शरीर को गर्मी जो उश्मा होती है उस तरह से उर्जावान बनाते हैं पहले जो वॉम अप जैसे के बिल्कुल बिल्कुल अनुक जी फिजिकल प्रभाव अगर हम बात करें शारीक रूप से हमारी जो मन मस्तिक्ष है हमारी शरीर पर किस तरह का प्रभ बातों को ध्यान रखना जरूरी है कि सबसे एकदम से योग सुरू नहीं करना है उससे पहले कुछ स्ट्रेचिंग करनी बहुत जरूरी है तो इसके लिए रितुजी जो है परभतासन में आ जाएंगे आप एक बार देख लीजिए ये मैं आप लोगों को इसलिए बता रहा है श्वास भरते हुए भुजंगासन किस्ते थी वान टू थ्री फोर पुने परभतासन भुजंगासन दीरे सापस्वसांगासन में आ जाएंगे तो जब आप सुबह सुबह उठते हैं और इस तरीके कि आप स्ट्रेचिंग करते हैं तो आपके संपूर्ण सरीर में रक्त क संचार होने लगता है और रक्त का संचार जब सरीर में होने लगता है तो उससे क्या होती है एक उर्जा एक उस्मा उत्पन होती है तो इसके बाद यदि हम योग सुरू करेंगे तो आप देखोगी कि जब हम योग की किरियाएं करने लगते हैं तो एक सकारात्मक्ता रहती करते हैं जो और योग करते हैं इस पर क्या अंतर आपको लगता है जिम और योग में जो खास तरह का अंतर है इस पर आप क्या कहना चाहिए जी पहले तुम्हें आपको योग के बारे में बता दूं जी योग बेसिकली हमें करता है के योग हमें सारिक तौर से इस्तिर बनाता प्राणायाम, जो सुवांस परस्वासा, योगर, गतिर, बिचेद, प्राणायाम नहीं, तो हमस्वास परती, तुशेल के संचार को सामन्य करने काम करता है जी दिन्चरिया की शुरुवात में हम कौन से ऐसे सुखर आसन है जो हम आराम से कर सकते हैं इस पर भी हम आप से जाना चाहिए जी तो मैं पहले तो रितु जी अपनी जगा पर खड़े हो जाएंगे तो अभी आप देखेंगे कि जो हम योग करने जा रहे हैं इसे बोलते हैं अस्टांग सूर्य नमस्कार इसके माध्यम से आप देखेंगे कि आप यदि इस तरीके की कुछ एक्साइज कर पा रहे हैं तो आपको मुझे नहीं लगता है कि आपको अन्य किसी अन्य तरीके की forward pada stasana three inhale look up stretch your back four jump back chaturanga dandasana five inhale lift your upper body six exhale downward seven right leg inhale water it was first 8, exhale, chaturang dandasana 9, inhale, upward 10, exhale, downward 11, left leg, inhale, warrior pose first 12, exhale, chaturang dandasana 13, inhale 14, downward facing dog pose 15, inhale and jump forward 16, full forward, pad astasana 17, inhale, bend your knees, utkatasana and slowly release तो आपने ये देखा अभी जो हमने किया है योग तो इसके माधियम से आप अपने सरीर को जो है किस तरीके से मजबूत बना सकते हो सरीर को लचिला बना सकते है तो ये योग कर सकता है आपको लचिला पन दे रहा है आपको मजबूत बना रहा है और मांसिक तोर से सांत बना रहा है। तो आप देखोगी कि उसको जरूरत नहीं पड़ेगे अन्य किसी भी तरीके के आसन करने की वो इतना अपने आपको उर्जावान और गतिवान आसनों के माध्यम से बना लेगा। तो ऐसे में जो हमारे पूरे शरीर का जो मुमेंट है वो एक तरह से हम कह सकते हैं कि रुख सा गया है। उसमें किसी तरह की क्रिया श्रीलता की जो कमी होती है उससे बहुत सारी बिमारिया भी हो जाती है। आज हम देखते हैं कि मोटापे के लोग बहुत जादा शिकार होते हैं और ऐसे में बहुत जादा मुश्किल होता है उनके लिए कि अपना वेट लॉस कर सके। तो योगी क्रिया कौन-कौन सी ऐसी है जो हमें मदद कर सकती हैं मोटापे के लोग में। आपने ये बड़ा ही अच्छा प्रस्न पूचा अबी क्यूंकि आजकल लोगों को जो जितना भी लाइफस्टाइल डिसॉर्डर बहुत जादा हो रहूं हैं तो योग किस तरीके से उसके जीवन को सरल बना सकता हैं अभी मैं आपको कुछ योग आसनों को करवाके दिखात जरूँ तो सबसे पहले हम करने वाले हैं उस्तासन अपने दोनों घुटनों पर आ जाएंगे अंके जी दोनों घुटनों के बीज में कुछ अंतर छोड़िए जो लोग सुरवादी योग अभ्यासी वो अपने दोनों हातों को कमर पर रखेंगे श्वास लेंगे श्वास चूरते हैं अपनी कमर को पीछे की और जुकाते जाएए बैंट करिए पूरा इस इस्तिति में आप देख रहे हो कि आपके एक तो गर्दन में खिचाओ आ रहा है दूसरा आपका पेट खिच रहा है तीसरा आपके छाती में खिचाओ आ रहा है दीर से वापस इसी को जब हमें कुछ समय और हो जाए आपको दो मैने चार मैने योग में हो जाता है तो आप इसको थोड़ा सा और एडवांस ले जा सकता है उस्त्रासन को उस्त्रासन भी स्वांस लेते हुए अपने राइट हैंड को उपर उठाएंगे राइट हैंड से राइ तो उनके लिए उस्त्रासन बहुत जादा फायदे में दो, साथ ही आज के लिए आप बड़ा सुनते होंगे कि कमरदर्द हो रहा है, फीमेल्स में बड़ा कमरदर्द का सिकायत आती है, या मेल्स में जिनकी दिन भर स्टेंडिंग जोब बड़ी रहती है, तो उनको समस्याओं से जो निजात पालेंगे, धीर यसे वापस आएंगे, धीर यसे दंडासन के स्थिति मा जाईए, और साथ ही आपने कहा कि मोटापे के सिकार, तो एक तो आपने उस्त्रासन किया, अगला अभ्यास वक्रासन, इसके लिए आपने राइड लेक को बैंड कर लेंग राइड हैंड को अपने रीड के हड़ी के बाद पीछे रखेंगे, लेप्ट हैंड को धीर उपर उठाईए, यह इस्तिति है वक्रा के समान, एक करवेचर पोज है यह, तो इसमें आप देखेंगे कि इससे क्या हो रहा है कि एक तो पेट में परिशर जा रहा है, तो पेट के दिक्कत रहती है, तो उनको जिए ठीक होने लगेगा, और साती इससे होता गया है कि जब आपका ब्लड का सर्कुलरेशन आपके आपके आथों में घूमेगा, सात में आपके पेट में रहेगा, तो उससे आपकी जट रागनी तीप रहती है, बिल्कुल, आपका मेटाब होता है, जिसके वज़े से दीरे दीरे आपका बेट लॉस होने लगता है, बिल्कुल, दीरे से वापस, इसी तरह से भी प्रीत दिशा में करेंगे, अपने लेफ्ट लेक को बेंड करिए, लेफ्ट एंड को स्पाइन के पास रखिए, राइट एंड को उठाईए, धीरे से जो है, और साती इसमें देखिए, आजकल आपको बड़ा सुनने में आता हो कि डियाबिटीज की बड़ी समस्या है, तो यह योगासन है, जिसे वकरासन कहते हैं, यह आपको 100%, आपको 60-70% आपको जो है डियाबिटीज में फाइदा देता है, मदुमे की जिसे हम समस्या कहत कि इन योगी क्रियाओं को अगर हम करते हैं, और अपनी नित्य जीवन शैली में इन्हें अपनाते हैं, तो निश्यत रूप से पेट की समस्या, आजकल हम देख रहे हैं, इन डिजेशन अपच की समस्या, बहुत जादा देखने को मिलती है, तो इस पर अगर हम और कोई एक सरल योगी क्रिया भी अगर इस पे आप कराना चाहें, धीरे से अपने घुटनों पर आ जाएंगे, ये आसन एक मातर ऐसा आसन है, जिसे वजरासन कहते हैं, वजरासन में बैठ जाएंगे धीरे से, इसको एक तो आप, खाने के बाद मातर एक ये आसन है, जिसको आप खाने कर सकते हैं, क्योंकि इसमें आप बलड का सर्कुलेशन जो आपके नीचले हिस्से की मुकाबले उपरे हिस्से में जादे रहता है, तो अगला भ्यासम कर रहे हैं, मंडुकासन, धीरे से अपने जो दाएं हाथ की मुठी बना लेंगे, और अपने दाएं हाथ की मुठी को ज लगा लिजिए, हाथ, श्वास लीजिए, श्वास छोड़ते हुए, सामने के उर जूचिंगे, मंडुकासन, मंडुकासन का आपने जाधार सुना होगी कि मंडुकासन ज्यो हमारे diabetes के लिए बढ़ा अच्छा रहता है, मदुमे के लिए बढ़ा अच्छा रहता है, लेकिन दीरे से वापस आईए और साथ ही यह क्या करते कि आपने बड़ी मज़ेदार बात ही है कि आपका पेट सांत रहेगा पेट रिलेक्स रहेगा तो आपका मस्तिस्क भी सांत होने लगेगा इन दिनों के आपस में डिरिक्ट संबन्द है जैसा हम इंजन वाइल जैसा फ्यूल हम हम सरीर के अंदर डालेंगे तो उसी का रिजल्ट जो हमें ब्रेन में मिलेगा अक्सर आपने देखा होगे कि जब हम कई तरीके का भोजन करते हैं तीन चार टाइप का भोजन करते हैं तो मानसिक तोड़ चाम बड़े असांत हो जाते हैं माइंड बड़ा इदर उदर घूम आतविक भोजन लो ऐसा भोजन लो जिसमें फाइबर हो जिसमें complete nutrition हो क्योंकि हमें सोच समझ करके अपने मुह के अंदर क्या डाल रहें ये बड़ा ध्यान से देखना चाहिए क्योंकि हम जैसा अंदर डालेंगे उसी का जो रिजल्ट हमारे बाहर दिखेगा आपके चेहरे अत्यन तावरशक है कि किस तरह का भोजन हम ले रहें तब ही तो हम योगी क्रियाई भी कर पाएंगे और अपनी जीवन शैली को संतुलित रख पाएंगे अनुग जी हमने पहले बात की थी शारिरिक प्रभाव जो है योग के हम इसके मानसिक प्रभाव जैसे कि आपने कहा तो उसमें हमें सफलता ही मिलती है उपलबधी हमें प्राप्त होती है तो जो हमारा मानसिक रूप से हम अपने मन मस्तिक्ष को शांत रख सके इसके लिए भी कुछ योगी करियाई है जरूर आप से हम जानना चाहेंगे जी बिलकुल पहले तो अनके जी सामनी इस्तिती में बैठ जाएंगे पदमासन लगाकर पहले तो जो हमने योगासन किर्याई करी है जब आप योगासन करते हो सरीर में लचिला पनाता है तो उससे होता है कि रक्त का संचार तेज होने लगता है जब रक्त का संचार प्रियाप्त मातरा में सरीर में पहुंचता है तो उससे ही म अनुलोम बिलोम, अपने राइट नोस्टल को बंद करेंगे और लेट नोस्टल से धीर धीरे श्वांस लेते रहेंगे, अब अपने लेट नोस्टल को बंद कीजिए और राइट से धीर धीरे श्वांसों को खाली कीजिए, अब राइट नोस्टल से श्वांस लें और लेट से धीरे-धीरे खाली करते रही है इसको कहते अनुलोम-विलोम अनुलोम-विलोम सामान्यत है हमारे सरीर के और मस्तिस्क के तापमान को नियंतरित करने का काम करता है और जब हम इस तरीके क्रियाई करते हैं जिनको हम प्राणायाम करते हैं तो आप देखो कि आपका मन, मस्ति प्राणायाम के माद्यम से मिलता है और आप डिखो की ऐसे ब्यक्ति बड़े ही सकारत्मक होते रहते हैं उनके अंदर जो शकारत्मक आती वह जो भी कारे करते हैं तो प्रतिक चीज में जो है जैसे यहाँ पर एक गिलास भरा हुआ है, तो यह कैसे हम अक्सर सुनते होंगे कि यह गिलास आदर जो भरा हुआ है, तो वो आता कब है, जो हम उस तरीके किरियाई करते हैं, जो हमें जो प्राणायाम के माध्यम से मिलता है, इसके साथ ही जैसे कि आपने प्राणायाम का तो म कर सकते हैं नियमित करें जिसे हमारा जो पूरा का पूरा मेटाबॉलिजम है वो सुन्दर हो सके स्वस्त हो सके जी तो अगला जो मैं प्राणायम बताने जा रहा हूं कि अभी आने वाला जो टाइम है फरवर यह मार्च अपरेल का है ना जून का बहुत गर्मी रहती है तो ऐ गर्मी का समय जो आने वाला है कि वह कौन से पराणायम है तो आएए आव मं करने जा रहे हैं सीतली पराणायम तो सबसे पहले अपनी जीव का जो है पाइब नूमा आकार ले लेंगे जितनी छमता हो अपनी जीव से श्वासों को अंदर के और खीचेंगे अपने छाती को अपने पेट को पूरी तरीके से फुलाईए धीरे से अपनी जीवा को बन कर लीजिए अब अपने हाथ से जो नासिका चिद्रों को बंद कर लीजिए इस इस्तिती में आप जितना रुख सको कम से कम तीन से चार्ड सेकिंड रुखेंगे धीरे से वापस और अपने दोनों नासिकाओं से श्वासों को बाहर खाली कर देंगे तो इसको कहते है सीतली परणायम नाम से ही जलाक रहा है सीतली यानि की सीतलता देता है हमारे सरीर को सीतल यानि ठंडक परदान करने का काम करता है तो अक्सर आपने देखा होगा आज कल लोग बिपी हाई है ठीक है बलड प्रेशर जिनका हाई रहता है ऐसे बड़े लोग आपको सुना है हाइपर टेंशन की बिमारी है तो उसमें जो है यह जो आपने परणायम अभी किया सीतली परणायम किया यह आपके सरीर का जो टेंपरेचर बड़ा हुआ है उसको क्या कर रहा है नॉर्मल करने का काम कर रहा है तो इसको करने के बाद आप देखोगे तुरंत इंस्टेंट एक तो आपका बीपी जो है धीरे धीरे शामानी आने लगता है साथ में आप जो मानसिक तौर से सांत होने लगते है और जब आप मानसिक तौर से सांत होने लग रहे हो जो हमें आजकल चाहिए हर किसी की समस्य यही है, रात को नीद नहीं आ रही है, मन बड़ा ब्याकुल है, तो उसके पीछे का कारण जो है, वो हमारी expectation है, कई तरीके अलग चीजें हो सकती है, तो जो हम प्राणयाम के माधियम से कर सकते हैं, योग की किरियाओं के माधियम से कर सकते हैं, तो जो हमें इ तरीके से आपने बताया, और वात, पित और कफ, जब ये सभी चीजें नियंतरित होंगी, तभी हम सुन्दर बन सकते हैं, बलशाली बन सकते हैं, और हमारा शरीर जो है, और जावान तो होगाई, स्वस्त रहेगा, बिमारिया दूर रहेंगी, अनुप जी, हम देखते हैं क जो लोग रोग से ग्रसित हैं, बिमारी से ग्रसित लोग हैं, उनके लिए योग काफी फाइदेबंध है, योग की उपयोगिता इस्वत बहुत जादा है, जो लोग बिमार हैं, खास और से किसी खास बिमारी से जो लड़ रहे हैं, तो इस पर आप क्या कहना चाहेंगे, ज तो सबसे पहले अंकी जी आपने पेट के बला लेट जाएंगे जबीन पर पेट के बला जाएंगे करेंगे धनुरासन दोनों पैरों को गुटनों से मोल्ड दीजिए दोनों हातों से अपने एंकल को लोग कर लीजिए श्वास लेते हुए सरीर को उपर के और खीचिए धनुरासन देखे इसका आकार एक धनुर के समान है धीरे से वापस आ जाएंगे तो यह इस्तिती जो आपने देखी धनुस के समान इसमें आपने देखा कि आपके जोए कंदे परियापत मातरा में खीच रहे है कि कंदों की देखे बढ़ी हे तो जब आप इस तरीके क्रिया करते हो, आप धनुरासन को करते हो तो आप उस बिमारी से उस समस्या से जोए निजात पा लेते हैं, एक बार फिर से धनुरासन को दोह राइंगे, धीरे से श्वास लेते हुए शरीर को उपर को खीचे, और साती आप इस आसन में देख रहे है कि इसमें जो पैरों में खिचाव आ रहा है तो आज कर बड़ा सुनाई देता है कि 文 rapper पेड में क्रेम सारी है तो वो इस वज़े से आती क्यों कि blood का circulation सई तरीके से नहीं हो रहा oxygen प्रियाप्त मातरा उमें नहीं पोंच रहा है दीरे से वपस आइए तो जब आप इस तरीकी किरियाइंग करने लगते हैं तो आपके सरीर में एक तो oxygen परियाप मातरों में पहुंचता है और साथ में आपको ब्लड का circulation परियाप मातरों में पहुंचता है तो उससे आप जो काफी सारी बिमारियों से निजात पा लेते हैं दीर से अंकीजियों अपने पीठ के बल लेट जाएंगे तो आप इस इस्तिती में देख रहे होंगे इसे कहते हैं सवासन की स्थिती में दोनों पैरों में कुछ अंतर कर लेंगे हाथे लिया उपर के और जब भी मन ब्याकुल हो आपको मन परेशान होने लगे तो आप इस इस्तिती में लेट सकते हैं और साथ में आजकल आपके पास यूट्यूब है कुछ है तो उसमें कुछ इस तरीके meditational videos लगा लीजिए इस तरीकी ध्वने लगा लीजिए जिससे आपका जो मन कामने साने लगे तो आप इस इस्तिती में कुछ समय लेट सकते हैं दीर से जो अपने दोनों पैरों को घुटनों से मोड़ लीजिए पैरों में गैप करिए अगला आप व्यासम करेंगे सेतु बंदासन श्वास लेते हुए अपनी कमर को उपर के और उठाईए अपनी छमता अनुसार तो आज कल जैसे बुजुर्ग लोग हैं उनको भी कमर की बड़ी समस्या रहती है धीर से वापस एक बार फिट से धीर से उपर के और तो सेतु बंदासन एक तो इसने सेतु के जैसे आकार ले लिया है तो इससे बेनिफिट क्या होगा एक तो जिस भी ब्यक्ति को किसी भी तरी आसन को कर सकता है उसको सथ पढ़ते साथ इस आसन से जोए लाब ही होगा धीरे से वापस एक बार फिर से श्वास लेते हुए उपर उठाएंगे और साथी इस को करने से आप देख रहे होंगे कि इस समय के आपका बलड का सर्कुलेशन जी अनुप जी यह तो होगी योगि क्रियाओं के बारे में बाचित जो बच्चे हैं योग को अपनाना चाहते हैं चोटी उम्र से ही जब योग करते हैं तो उनका जो मेटाबॉलिजम है पूरी की पूरी जो स्वस्त शरीर होता है उसका निर्मान बच्चमन में ही होता है बच्चों के लिए आप क्या नसियत देना चाहेंगे कि बच्चे किस तरीके से अभिभावक उने योग कराएं क्योंकि एक्जाम प्रेशर भी रहता है उससे वो स्वस्त रहेंगे मनमस्तिक्ष जब स्वस्त रहेगा तो परिक्षाओं में भी अच्छा प्रदर्शन कर सकेंगे जी बिलकुल योग कोई भी कर स रहेंगे तो हमें कुछ इस तरीके के एक्टिविटी कर लेनी चाहिए की उनके मजे मजे में यानिवाइग करते रहें और उसके साथ साथ उने जो है बहुत सुन्दर जानकारी है आपने साथ करी हमारे साथ में जो योग साधक साधिका जुड़ी हैं अंकी जी और यह था आज का कारिकम जिसमें आज हमने द्यानिक जीवन में योग की क्या भूमिका है इस पर बाचीत की अगले अंक में आप से फिर होगी मलाका तब तक के लिए नमस्कार